हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Swadhin and welcome to our channel H D global biotech. So दोस्तों, uh, आज हम लोग कुछ टॉपिक के साथ आए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक है, लेकिन इसका रिक्वायरमेंट हम लोगों को चाहिए होता है और मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं उन सारे टॉपिक के ऊपर, तो हम लोग उस टॉपिक पे बात करेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर किसी को Probiotic चाहिए होगा, जो मेरा खुद का बना बनाया हुआ Probiotic है AquaNano, तो ये बंगाल में बहुत जगह पहुंच चुके हैं ऑलरेडी। तो अगर किसी को चाहिए होगा मुझसे डायरेक्टली तो इस व्हाट्सएप नंबर पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। और अगर किसी को एंड टू एंड प्रोजेक्ट चाहिए, सेटअप चाहिए, एज ए कंसल्टेंट मुझे हायर करना है, तो वो भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं इस सेम व्हाट्सएप नंबर से। ठीक है दोस्तों, पहला टॉपिक पे हम जाते हैं। फर्स्ट टॉपिक जो है ये है Probiotic से रिलेटेड ही है, जो बहुत सारे लोग मुझे फ़ोन करके बोल रहा है कि सर मैं पॉन्ड के मिट्टी से Probiotic बनाना है तो ये कैसे होगा, नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग बता रहे हैं उसको करना है। तो दोस्तों, तो टू बी वेरी फ्रैंक, तो मैंने Prof Yoram सर से कांटेक्ट किया था। ठीक है, बहुत सारे लोग बता रहे कि that is fine to do it, but जब मैंने Prof Yoram सर से बात किया और मैंने उनको चीज़ें बताया और इनोकुलेशन प्रोसेस के बारे में भी बताया, आप लोग देख सकते हो, तो ये बहुत रिस्की है और क्योंकि बहुत सारे कंटामिनेशन हो सकता है। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हो प्रॉपरली। अपार्ट फ्रॉम दैट, बहुत सारे ट्रेनिंग सेशंस के बारे में भी मैंने बात किया उन लोगों से, Prof Yoram सर से। तो जनरली सर से मुझसे मुझसे कम्युनिकेशन होते रहते हैं। तो टू बी वेरी फ्रैंक, उनके जो रिप्लाई आया है, ठीक है, वो रिप्लाई मैं बोलूँगा तो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई ये मेरे वीडियो का काउंटर पार्ट कर रहा है। तो मैं सिर्फ आपको इतना ही बता रहा हूँ, अगर आपको इनोकुलेशन ठीक से नहीं पता है, लाइक ए Microbiologist और जो लैब पे काम करते हैं, अगर आप इनोकुलेशन प्रोसेस पता नहीं है, अगर आप गुड बैक्टीरिया बैड बैक्टीरिया का डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हो, सिर्फ मिट्टी ला के और उस पर you know गुड़ वगैरह डाल के और राइस ब्रांड डाल के और थोड़ा सा सूखा के उसे उसी को आप पॉन्ड पे यूज़ कर रहे हो, अगर आप लकी हो प्रॉब्लम आपका चल जाएगा। और अगर आप अनलकी हो, उसमें बहुत सारे पैथोजन या बहुत सारे स्पोर्ट्स, फंगल स्पोर्ट्स अगर रह रुक, रुक जाता है तो आपका मछली पूरा ख़राब हो जाएगा। क्योंकि ये जो दस हज़ार लीटर और बीस हज़ार लीटर का कल्चर है ना, ये इजरायली कल्चर नहीं है, ये इंडोनेशियन कल्चर है जो बाद में इंडिया में माइग्रेट होके आया है। तो इसराइल में बहुत lakh and lakh and ton and ton मछली होता है, तो उसमें बहुत सारे चीज़ में प्रॉब्लम नहीं होता है। बट इंडिया में बहुत हाई डेंसिटी पे काम होता है और छोटे छोटे टैंक पे जो पॉन्ड की मिट्टी डालोगे तो आपका कल्चर ख़राब हो सकता है। ठीक है, अगर आप पॉन्ड की मिट्टी डाल के कर रहे हो तो ये आपके रिस्क पे है। ठीक है दोस्तों।
तीसरा जो क्वेश्चन है, ठीक है, ये बहुत अनोखा क्वेश्चन है क्योंकि हम लोग जित, जितना दिन जा रहे हैं हम लोग भी थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है क्या करना है क्या नहीं करना है। ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया जैसे अपने नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोबैक्टर, ये लोग स्पोर्ट फॉर्म में होता है कि नहीं होता है? तो डेफिनेटली ये लोग स्पोर्ट्स फॉर्म में नहीं होता है। तो नाउ मेरा सेकेंड क्वेश्चन है कि autotrophic bacteria can be in powder form. तो मैं उस पर यही बता सकता हूँ कि हाँ, ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया में भी पाउडर फॉर्म में आ सकता है, बट कुछ कंडीशंस के साथ, ठीक है। आ, और ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया लिक्विड फॉर्म में हो सकता है क्या? हाँ, डेफिनेटली हो सकता है, बट इसमें भी थोड़ा कंडीशंस है, ठीक है। अभी आप लोग पूछोगे कि भाई पाउडर फॉर्म में कैसे आ सकता है, ठीक है, ये पॉसिबल ही नहीं है भाई। मैं बोल रहा हूँ पाउडर फॉर्म में आ सकता है, बट स्पोर्ट्स नहीं होता, स्पोर्ट्स फॉर्म कभी जनरेट हो ही नहीं सकता। तो बहुत सारा टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी अभी इंडिया में आ चुका है, पहले प्रोबेबली नहीं था, अभी आ चुका चुका। जो एक मेन टेक्नोलॉजी है उसको बोलता है सेल इमोबिलाइजेशन, ठीक है। तो ये जो सेल इमोबिलाइजेशन टेक्नोलॉजी है ये सॉलिड फेस में भी उसको ला सकते हैं हम लोग, ठीक है। और जब भी हम लोग स्पोर्ट्स बनाते हैं वो ना हम लोग स्प्रे ड्रायर से बनाते हैं, जो गर्म एक हीटर जैसा रहता है उसे स्प्रे ड्रायर से बनाते हैं। बट जब हम सेल इमोबिलाइज करते हैं तब हम लोग फ्रीज ड्रायर से करते हैं, ठंडा एक टेक्निक होता है। उसके बाद जो सेल होता है, जो नाइट्रो नाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया का सेल, उसको एक क्रायो प्रोटेक्टिव एजेंट या दूसरे टाइप के एजेंट्स उसको हम लोग कोटिंग करते हैं। फिर आपके स्पोर्ट्स और ये जो सेल्स होता है वो बाद में आपको मिक्स करना पड़ता है, उसके बाद पैकेट में करना पड़ता है। उसका मतलब ये नहीं होता है कि नाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया आपके स्पोर्ट्स फॉर्म में होता है, बट पाउडर फॉर्म में कर किया जा सकता है, बट वो बहुत डिफिकल्ट प्रोसेस है, बहुत डिफिकल्ट इन द सेंस इसका खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। और मुझे जितना पता है अभी तक इंडिया में सिर्फ साउथ में दो कॉलेजेस है और तो आप यूनिवर्सिटी बोलो जिसमें ये टेक, टेक, टेक्निक आपको यूज करने दिया जाता है। और मार्केट में सिर्फ कोई भी पैकेट में लिख देना मतलब उसमें नाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया है, ये बहुत डिफिकल्ट काम है, नहीं होता है। और बहुत सारे कंपनी इसको बंद भी कर रहा है क्योंकि इसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। हज़ार रुपया, बारह सौ रुपया, पंद्रह सौ रुपया में आप सेल इमोबिलाइज टेक्नोलॉजी बना के नाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया कोटिंग करके दे के it is not actually possible. इसका उसका उदाहरण मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये आप देख लो दोस्तों, ये आप जाना माना पहचाना एक आपके Probiotic है जो स्टार्टिंग से मार्केट पे राज कर रहा था। आप देखो, ठीक है, नाइट्रोसोमोनास नाइट्रोबैक्टर, ठीक है, ये आपका नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया था, ठीक है, ये पाउडर के साथ में आ रहा था। बट रिसेंटली आप देखो कि ये स्पेसिस ऑलमोस्ट ये बंद कर चुके हैं, अभी सिर्फ ये बैसिलस स्पेसिस पे ही है, ठीक है। तो ये बहुत खर्चा वाला काम है और इसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि आइसोलेशन, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया आइसोलेशन करना बहुत डिफिकल्ट काम है।
इसको आइसोलेशन के बाद अगर इसको आप प्रिजर्व करते हो और भी और भी डिफिकल्ट काम है, ठीक है दोस्तों। तो सेम क्वेश्चन पे आता हूँ, ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया आप लिक्विड फॉर्म में भी देखो, नाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया आप लिक्विड फॉर्म में भी नहीं रख सकते हो अगर उसका इमोबिलाइजेशन आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। आप प्रॉब्ली आपने नाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया जो ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया आपने इनोकुलेट कर लिया, ठीक है, चलो आपने कार्बन सोर्स देकर आपने डब्बे में डाल दिया, मैं मान के चल रहा हूं कि आप बहुत एक्सपर्ट हो, आपने दो चार चलो दो एक बिलियन भी आपने डाल दिया और आपने उसको सील पैक कर दिया, ठीक है, चलो दो साल के लिए। आप आप कंटिन्यू सोचो वो जो पर्टिकुलर बैक्टीरिया है उसका बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड कितना रहेगा कि वो दो साल तीन साल चार साल बचा रहेगा, ये बहुत डिफिकल्ट होता है। आपको सेल को इमोबिलाइज करना ही है, जो भी आपका जो बैक्टीरिया होता है उनके जो क्रोमोसोम क्रोमोसोम जो फैक्टर होते हैं डीएनए या आरएनए से जो बना होता है उस पे उस पे उस पे adenine guanine thymine cytosine uracil इसका जो बॉन्डिंग होता है, ठीक है, इसको आपको इमोबिलाइज करना पड़ता है, उसको ऑलमोस्ट आपको पैरालाइज जैसे करना पड़ता है कि ये सिर्फ जिंदा जैसा है। उसके बाद भी ये जो नाइट्रिफिकेशन जो नाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया है इसका वायबिलिटी बहुत कम होता है। सपोज आपने एक बिलियन बनाया, उसमें बहुत मुश्किल से एक आधा मिलियन ही आपका जिंदा या तो आधा जिंदा कंडीशन में रहता है, तो ये बहुत डिफिकल्ट होता है। इधर आप लिक्विड फॉर्म में ले लो या पाउडर फॉर्म में आप ले लो, ये बहुत डिफिकल्ट है। लिक्विड फॉर्म में रखना तो भी ज्यादा ईजी होता है, पाउडर फॉर्म में रखना बहुत डिफिकल्ट होता है, इसलिए बायोटेक कंपनी स्विच हो रहा है। लिक्विड फॉर्म में भी जो रहता है इसमें भी वायबिलिटी बहुत कम होता है। तो ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया का वायबिलिटी कोई भी फॉर्म में जाओ बहुत कम होता है, बहुत डिफिकल्ट होता है दोस्तों। अभी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है भाई कार्बन and कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो कोई बोलते हैं कि भाई मोलासेस डाल दिया तो जितना है उतना ही लिक्विड कार्बन है। भाई ये लिक्विड कार्बन उतना नहीं होता है। मोलासेस डालो, गुड़ डालो, चीनी डालो, उसका एक परसेंटेज कार्बन होता है। अगर आप देखते हो ना कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट तीन एटम से बनता है, तीन चीजों से बनता है। एक भाग उसका रहता है आपका कार्बन, दूसरा भाग दो, दूसरा भाग उसका रहता है आपका हाइड्रोजन, और फिर एक, एक भाग रहता है आपका इसका ऑक्सीजन। तीनों मिला के हंड्रेड परसेंट होता है कार्बोहाइड्रेट। ये लोग सैकेराइड्स फॉर्म में होता है। फिर ये भी जो सैकेराइड्स होते हैं ना, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड्स, पॉलीसैकेराइड्स, पॉलीसैकेराइड्स, कुछ कुछ ऑलिगोसैकेराइड्स, मतलब जो मोनोसैकेराइड होता है इनका बॉन्ड बहुत नजदीक वाला बॉन्ड होता है, ये बहुत जल्दी मेटाबॉलिज्म मतलब बहुत जल्दी ये काम करना चालू करता है। जैसे आप देख लो, आप जैसे ग्लूकोज होता है ये मोनोसैकेराइड्स है, इसलिए आप लोग कभी बाहर से आते हो ना तो आपको ग्लूकोज पिलाया जाता है क्योंकि बहुत जल्दी इंस्टेंट बॉन्ड तोड़ के आपके बॉडी में रिएक्शन करता है। अगर आपका पॉलीसैकेराइड डाल दिया कुछ भी चीज तो वो आपके बॉडी में रिएक्शन करते करते आपके बॉडी में एनर्जी देते देते बहुत टाइम लगेगा। तो कार्बन और कार्बोहाइड्रेट सेम नहीं है। जब भी आप भी आप लोग सीएन रेशियो कैलकुलेट करोगे, आप कार्बन कैलकुलेट करो, कार्बोहाइड्रेट नहीं। एक कार्बोहाइड्रेट पर कितना परसेंटेज कार्बन है उसके ऊपर सीएन रेशियो आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है दोस्तों।
तीसरी बात है इम्पैक्ट ऑन सीएन रेशियो। देखो जो फीड है उसका इम्पैक्ट कैसा होता है, मैं मैंने पहले भी बताया था जो थर्टी परसेंट वाला प्रोटीन का जो खाना होता है मछली के खाना ऑलमोस्ट वन is to ten ratio पे रहता है सीएन रेशियो। थर्टी परसेंट अगर एग्जैक्टली है तो वन इज टू टेन। तो इसमें क्या होता है ऑन एन एवरेज आपको थोड़ा बहुत कार्बन बाहर से देना पड़ता है क्योंकि इसका एग्जैक्ट थर्टी परसेंट नहीं होता है। बट जब भी आपका कार्बन परसेंटेज कम हो जाता है खाने का चौबीस परसेंट बीस परसेंट, तो बाहर से कार्बन देना ऑलमोस्ट बंद हो जाता है, क्योंकि सीएन रेशियो मेंटेन करने के लिए वन इज टू ट्वेल्व या वन इज टू फिफ्टीन या मछली के खाने के कार्बोहाइड्रेट से ही वो मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। तो फिर बाहर से आपको जनरली नहीं डालना पड़ता है। मेरा अभी टैंक है ऑलमोस्ट चार महीने से मैं बीस, बीस परसेंट वाला प्रोटीन देता हूँ, मुझे बाहर से कार्बन गुड़ मोलासेस देने का जरूरत ही नहीं पड़ा है दोस्तों। तो ये चीज आप ध्यान पे रख लो। आपके जब भी मछली का जब ग्रो, जब मछली का अगर आपको लगता है कि भाई प्रोटीन रिक्वायरमेंट कम होता है, मछली बड़ा हो चुका, तब इमीडिएटली लो प्रोटीन पे आप शिफ्ट हो जाओ। गोदरेज का चौबीस परसेंट प्रोटीन वाला खाना मिलता है, बीस परसेंट प्रोटीन वाला खाना मिलता है, बट उसका एम एम थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है दोस्तों। सिर्फ उतना ही सर, सिर्फ थ्री पंगा है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन होता है जो वेनामी वाला, वेनामी श्रिम्प जो है, ठीक है, तो उसको उसका बहुत वैरायटी ऑफ रेंज होता है, स्वीट वाटर से लेके ये आपके हाई सैलिनिटी तक भी ये जी लाता है। तो मैं बोलूंगा कि भाई आप फ्रेश वाटर में मत रखो उसको, सैलिनिटी उस पर इंट्रोड्यूस करो, पांच से दस पीपीटी तक रखो, दस पीपीटी तक रखते हो तो क्या होता है ना, उसमें बहुत सारे मिनरल्स का रिक्वायरमेंट होता है। जो आप रॉ सॉल्ट देते हो ना उसमें मिनरल्स रहता है, वो जो मिनरल्स होता है ना तो मछली को ग्रोथ के लिए बहुत ईजी होता है, जब उसको मॉल्टिंग होता है श्रिम्प का तब बहुत उसको ईजी पड़ता है। तो आप लोग सैलिनिटी मेंटेन रखो श्रिम्प के लिए, ठीक है। और स्टॉकिंग डेंसिटी जो होता है ना, जनरली दोस्त क्या बोला जाता है कि क्लोज टू, अगर जो सेमी इंटेंसिव कल्चर होता है क्लोज टू 250 पीस रहता है पर 1000 लीटर, और थोड़ा जो इंटेंसिव होता है 300 पीस रहता है पर 1000 लीटर। अगर कंडीशन अगर आप देख सकते हो ना, कंडीशन अगर इसका स्टॉकिंग डेंसिटी तो 10,000, 15,000, 20,000 लीटर का जो टैंक होता है ये श्रिम्प कल्चर वेनामी के लिए एकदम यूजफुल नहीं है। कभी भी 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख लीटर जो बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट होता है यही वेनामी श्रिम्प के लिए प्रॉफिटेबल होता है। तो छोटे छोटे 10,000 लीटर का टैंक पे वेनामी श्रिम्प कल्चर मत करो, आपको मुश्किल से आपको 80-90 केजी भी मिल गया तो बहुत है। तो इससे आपको कुछ भी प्रॉफिट नहीं होने वाला है। आपको, आपको बड़े प्रोजेक्ट में, बड़े वाटर कैपेसिटी में जाओगे तब वेनामी श्रिम्प आपको कुछ प्रॉफिट दे सकता है दोस्तों। अभी जो नेक्स्ट जो है कि तेलापिया के बारे में लोग पूछता है कि भाई तेलापिया प्रॉफिटेबल है कि इंडिया पे कि नहीं। भाई मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड सीरियसली छोटा सा एक चीज बताऊंगा कि भाई ऑन एन एवरेज आपका वन एफ सी आर में पकड़ के चलता हूं कि आप कोई भी मछली ले लेता है, ठीक है। अभी वन एफ सी आर आप हाई प्रोटीन लो प्रोटीन का आप, आप अगर घर ले लेते हो तो ले लेट सी आप पचास रुपया खर्चा करते हो वन के जी फीड पे, पचास रुपया अगर वन के जी फीड पे खर्चा करते हो वन के जी बनाने के लिए, उसके बाद आपका Probiotic, आपका इलेक्ट्रिसिटी, आपका मैन कॉस्ट, आपका अदर कॉस्ट मिला के अगर और तीस चालीस रुपया ऐड कर देते हो तो आपको अस्सी नब्बे रुपये तो ऐसे पड़ जाता है। अगर आप होलसेल में बेचोगे तो हंड्रेड रुपीज़ पे तो दस रुपया, पंद्रह रुपया, बीस रुपया आपको पर केजी में प्रॉफिट आएगा। ये भी प्रॉफिट होता है तो बट ये ये दिखने वाला प्रॉफिट नहीं है। आइदर आपको हाई वैल्यू फ़ीस जाना है और आप तेलेपिया पे काम कर रहे हो तो मेक श्योर कि भाई आप खुद का फ़ीड बना रहे हो, आप कमर्शियल लेवल पे जा रहे हो, आपका खुद का फीडिंग मशीन इंस्टॉल करना है, आपके लोकल मार्केट से आपको रॉ मटेरियल लेना है और आपका फीड ऐसे कंडीशन पे क्रिएट बनाना है कि जो 25 से 30 रुपया पर केजी तक आपके फीड हो जाए। और एक आधा अगर आप नेचुरल फीड जैसे आपके डकवीड्स, वाटर वीड्स, अजोला वगैरह अगर आप देते मैनेज करते हो तो फिर आपका फीड कॉस्ट कम हो जाएगा, तो ही आपका तेलापिया का मछली प्रॉफिटेबल होगा। नहीं तो अगर आप मार्केट से high value high high price पे खरीदोगे तो बीस पंद्रह बीस परसेंट भी प्रॉफिट रखना मुश्किल हो जाएगा तेलापिया के लिए। ठीक है दोस्तों, तो नाउ क्वेश्चन है आपका ब्राउन कल्चर और ग्रीन कल्चर। सिर्फ मैं इतना बता रहा हूं बता रहा हूं अगर ग्रीन कल्चर है इसमें कुछ इसमें कुछ सुविधा है, जैसे आपका नाइट्राइट नाइट्रेट बहुत बहुत ज्यादा कंट्रोल होता है, आपका you know carbon source कम लगता है दिन में, और रात में क्या होता है कि आपको ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा हो जाता है, क्योंकि वो जो एल्गे है ये एल्गे भी ऑक्सीजन कंज्यूम करता है अलोंग विथ आपके बैक्टीरिया and मछली। तो अगर ब्राउन अगर ग्रीन कल्चर के बारे में आपको ज्यादा पता नहीं है तो ग्रीन कल्चर मत करो। और ब्राउन कल्चर क्या है, स्टेडी रहता है, दिन और रात हर टाइम डिजॉल्व ऑक्सीजन आपका सेम रहता है, आपका कैलकुलेशन के लिए बहुत ईजी होता है, बट खर्चा थोड़ा सा ज्यादा पड़ जाता है। बट ग्रीन कल्चर जैसे इजी भी है वैसे थोड़ा रिस्की भी है। अगर आपके पानी में अगर एल्गे बहुत ज्यादा हो जाता है, जिसको एल्गा ब्लूम बोलते हैं, अगर आप पानी हथ, हथेली पे लेते हैं और छोटे छोटे आपको ग्रीन वाला पर्टिकुलर देखते हैं तो आप पकड़ के लो, आपका बहुत डेंजरस साइन है, तो उस, उस पानी को आपको इमीडिएटली चेंज करना है। अगर आप रिस्क फ्री करना चाहते हो तो ब्राउन पे जाओ, अगर आपको थोड़ा आपको कल्चर के बारे में पता है तो आप ग्रीन कल्चर कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और रिस्क फ्री कल्चर है आपका ब्राउन कल्चर, क्योंकि उसमें डीओ कभी फ्लैक्चुएट नहीं होता है, दिन और रात ऑलमोस्ट सेम रहता है वो, क्योंकि उसमें एल्गे नहीं होता है ब्राउन कल्चर में, और ग्रीन कल्चर में एल्गे होता है, इसलिए वो थोड़ा डीओ का फ्लक्चुएशन होता है, रात में बहुत कम हो जाता है डीओ. सो, दोस्तों अभी जो लास्ट जो क्वेश्चन है ये काफ़ी बार पूछा जाता है और मुझे पिक भी दिया जाता है कि फंगल डिजीज हुआ है सर, क्या करूँ, ये फंगल इन्फेक्शन ठीक होगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों अभी मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि जो फंगल डिजीज आप लोगों ने झेला है ना, ये कुछ भी नहीं है, ठीक है। अक्टूबर नवंबर के बाद से ये जो डिजीज है ना, ये बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि जो सेप्रोलेग्निया स्पेसिस है, ठीक है, सेप्रोलेग्निया स्पेसिस ये ठंडी के टाइम में जो अपना जो स्पोर्ट्स होता है ना, ये रिलीज करेगा, ठीक है। तो हम लोगों के जो आसपास में जितने भी तालाब है, कुछ कुछ जगह पे इवन बोरवेल के पानी में भी आपके स्पोर्ट्स आएगा, ठीक है। तो मतलब आप ये पकड़ के चलो कि जो ठंडी के टाइम में आप जो भी पानी आप यूज़ करोगे उसको डायरेक्टली टैंक पे मत देना, उसको ट्रीटमेंट करना है, ठीक है। उस पर जम्प्स पहले उसको मारना है, उसके बाद ही वो पानी यूज़ करना है। नहीं तो most of the time 80 to 90 percent water source में जो saprolegnia स्पीसीज का जो आ, जो ये रहेगा स्पोर्ट्स रहेगा डेफिनेटली आपके पानी में आएगा। और स्पेशली आपको पता है कि कोई मछली को कितना डिजीज ये देता है और कितना प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ठीक है। तो आप लोग सबने एक्सपीरियंस कर ही लिया है, ठीक है। बट इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है और बहुत अच्छे से होता है। आप मिथिलीन ब्लू यूज़ कर सकते हो, इंडस्ट्रियल मिथिलीन ब्लू जो एंटी फंगल एजेंट के हिसाब से यूज़ होता है, जो क्रिस्टल पाउडर फॉर्म में आता है, और नॉट ए डाई जो कपड़े धोने का काम में आता है, ठीक है। जो जो फार्मास्यूटिकल्स मिथिलीन ब्लू है उसको आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फ़ीड के साथ आप फ्लूकोनाजोल यूज़ कर सकते हो। कुछ कुछ कंडीशन पे आपका पोटेशियम परमैंगनेट भी यूज यूजफुल होता है। कुछ कुछ कंडीशन में 2.8 और 3 पीपीटी के आसपास का जो सॉल्ट कंसंट्रेशन होता है, ठीक है, नमक का कंसंट्रेशन, वो भी काम में आता है। तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन से स्टेज में आपको क्या देना है। ओनली थिंग इज़ दैट एक चीज़ आप याद रखना, ये जो फंगल डिजीज होता है ना, स्पेशली ये क्या करता है, जब टार्शियल स्टेज आता है ना, ये हाइफे क्रिएट करता है। हाइफे मतलब अगर ये हाइफे हो गया है और आपके मछली के बॉडी छोड़ के, बॉडी मछली के बॉडी के अंदर जाके ऑर्गन पे अगर ये हाइफे घुस जाता है, इफेक्ट करता है, तो उस उस मछली टर्शियरी फेज वाला मछली ऑलमोस्ट बचना इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है। अगर आपके प्राइमरी फेज पे है, सेकेंडरी फेज पे है, छोटा मोटा इन्फेक्शन है, बॉडी के ऊपर है, पैचेस है, कॉटन स्ट्रक्चर है, जेली जेली स्ट्रक्चर है, लेज पे, प, प, फिन पे इधर उधर है, ठीक है, नो प्रॉब्लम, ये ठीक हो जाता है। बट अगर ये बहुत डेंजरस सिचुएशन है, अगर ये जो आपके हाइफे है अगर मछली के बॉडी के अंदर घुस जाता है, उसको ऑर्गन डैमेज करता है, ठीक है, तो ऑलमोस्ट वो मछली को बचाना नामुमकिन, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल जैसा हो जाता है, ठीक है। तो आप ये समझ लो, तो जब भी आपको फंगल इन्फेक्शन दिखेगा, आप इनिशियली स्टार्टिंग से आप ट्रीटमेंट करो तो आपके कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपके पूरा टैंक भर गया है और आपके 80% मछली ऑलमोस्ट गॉन केस और उस टाइम आप ट्रीटमेंट चालू करते हो, हो सकता है कि आपका मछली बचने का जो परसेंटेज है बहुत कम हो जाएगा और मरने का परसेंटेज बढ़ जाएगा। बट इतने स्टार्टिंग में अगर आप आइडेंटिफाई करके ट्रीटमेंट चालू करते हो तो आपका मोर देन ऑलमोस्ट 100% मछली भी बच सकता है, ठीक है दोस्तों। तो आई होप आपको ये जो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने बताया आपको पसंद आए हैं, ठीक है। तो आ, आ, आज आजकल थोड़ा आ, काम बहुत ज़्यादा होता है, ऑफिस के काम रहता है और बहुत सारे प्रोजेक्ट भी है अंडर माई सुपरविजन, तो टाइम बहुत कम मिलता है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को थोड़ा टाइम दूँ और थोड़ा बहुत वीडियो बनाते जाऊँ, ठीक है दोस्तों। Thank you so much for being with us, ठीक है, थैंक्स.